गांव का फ़र्क, गांव की बस्तियों का, मोहल्लों का फ़र्क अगर आपको देखना है तो एक तरीका ये भी हो सकता है कि गांव के किन किन इलाकों में आरसीसी बिछी है, किन किन इलाकों में खड़ंजा बिछा है। हालांकि कुछ Lallantop के बढ़िया वाले फॉलोअर मुझे याद दिला सकते हैं कि सौरभ जी, आप जब आरसीसी और खड़ंजे की बात कर रहे हैं तो अपने गांव के खड़ंजे की भी बात करिए। तो हमारे गांव में तो खड़ंजा ही बिछा है और हम उससे पर्याप्त संतुष्ट हैं क्योंकि वहाँ आवाजाही नहीं। बहरहाल, लेकिन आप गांव में देखेंगे, अगर आप गांव से जुड़े हैं तो आपको पता है कि ये फ़र्क जो डोमिनेंट कास्ट ग्रुप हैं, जिनके पास साल दर साल प्रधानी रहती है, पंचायत का प्रभार रहता है उनका, और जो मार्जिनलाइज सेक्शन है उनका फ़र्क भी होता है। इसीलिए आप देखेंगे कि गांव में जो भी अच्छी सहूलियतें, सुविधाएं आती हैं वो सबसे पहले प्रभावशाली वर्ग के पास आती हैं। उसका संख्या का भी बल होता है और उनका सिस्टम का भी बल होता है। लेकिन अब देश बदल रहा है, सबको अपनी अपने हिस्से की आवाज़ मिल रही है। और अब से मेरा तात्पर्य है पिछले तीस चालीस साल से एक एक करके हम लोग यहाँ बागपत ज़िले में घूम रहे हैं अपने यूपी के हालचाल की यात्रा के दौरान। तो बीते दिन आपने देखा कि छपरौली में और बावली में जब हम किसानों के बीच बैठे, है ना, उसमें से ज़्यादातर जाट समाज के थे लोग, तो उन्होंने अपने हिस्से के सुख दुख बयां किए। आज हम पहुंचे हैं इब्राहिमपुर माजरा गांव में, और इस गांव में अभी थोड़े दिनों पहले जैसे पूरे प्रदेश में चुनाव हुए तो यहाँ भी चुनाव हुए, और पहली दफ़ा कश्यप समाज के एक व्यक्ति के पास प्रधानी पहुंची है। तो हम यहाँ पर आए क्योंकि हमें ये भी समझना है चुनाव में घूमते वक्त कि कहीं पर भी जो एक डोमिनेंट फोर्स है उसके इर्द गिर्द की जो पेरिफेरी पे जो ग्रुप्स हैं, सोशल ग्रुप्स हैं, वो कैसे रिएक्ट कर रहे हैं। तो एक तस्वीर तो बागपत की वो बनती है जो हम लोग ज़िला मुख्यालयों पे देखते हैं या बड़े आंदोलनों में देखते हैं, पर एक दूसरी तस्वीर भी है और उस तस्वीर को जानने के लिए हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। यहाँ पर जो भी लोग मौजूद हैं ज़्यादातर कश्यप समाज के लोग हैं और प्रधानी भी पहली बार इनके पास आई है। महिला सीट थी तो जो हुक्का गुड़गुड़ा रहे हैं, आ, लोक भाषा में यही प्रधान है, वैसे इनके छोटे भाई की पत्नी है जो कि महिला सीट थी तो वो प्रधान है। तो समझते हैं ज़रा गन्ने को लेके इनका क्या सोचना है, गांव में आने वाली सुख सुविधाओं सहूलियतों का कैसे बंटवारा होता है उसके बारे में क्या सोचना है, और जाहिर सी बात है कि प्रदेश और देश की राजनीति के बारे में क्या सोचना है। नमस्ते, क्या नाम है आपका?
जय कुमार सर।
जय कुमार। क्या करते हैं जय कुमार जी आप?
सर खेती बाड़ी।
खेती बाड़ी करते हैं।
हाँ जी।
क्या खेती होती है बताइए?
गन्ना सब्जी।
गन्ना। गन्ना कैसा हुआ है इस बार?
गन्ना नॉर्मल है सर अभी तो।
नॉर्मल है। और गन्ने का भुगतान कैसा हो रहा है?
भुगतान तो सही हो रहा गन्ने का बीस तारीख तक पेमेंट आ चुका।
बीस तारीख तक का पेमेंट आ चुका है।
हाँ सर।
आज कितनी तारीख है? सत्ताईस, अट्ठाईस, मार्च तक का तो पहले के मुकाबले भुगतान ठीक हुआ है या गड़बड़?
हाँ जी। हाँ सर ठीक हुआ है।
थोड़ा खुल के बताओ।
ठीक हुआ है।
कैसे ठीक हुआ समझाओ जरा।
पहले तो गन्ने का एक डेढ़ साल में पेमेंट होता था अब गन्ने का ठीक टाइम पर पेमेंट हो रहा।
हम्म। अब गन्ने का ठीक टाइम पे पेमेंट हो रहा है।
जी।
बिजली का क्या हाल है?
बिजली तो सर पहले तो आया करती बहुत ही कम अब तो चौबीस घंटे में कम से कम अठारह घंटे तो नॉर्मली आती है।
अठारह घंटे बिजली आती है। क्या नाम है आपका?
मोहम्मद हारून है जी।
मोहम्मद हारून।
हारून।
क्या करते हैं आप मोहम्मद हारून साहब?
मैं बड़ों का काम करता हूँ जी।
हैं?
बड़ों का काम करता हूँ जी।
बालों का काम करते हैं। अरे वाह।
हाँ जी।
मेरठपुर की मेरठ की कैंची का आप ही इस्तेमाल करते हैं। मेरठ में बहुत बढ़िया कैंची बनती है।
हम तो बड़ौत की कर ले जी।
आप बड़ों की कैंची कर लेते हैं।
हाँ जी।
बढ़िया। तो ये बिजली का जो बता रहे हैं सही बात कुछ बिजली सुधरी है?
हाँ जी सही सही है जी।
हाँ, सही सुधरी है।
हाँ जी।
तो अच्छा ये बताओ जैसे प्रधानी में सब इतना सब बटा रहता है तो आप किसके सपोर्ट में थे? इनके साथ थे या उधर थे?
हम तो इनकी सपोर्ट में थे जी।
या जहां जब जिसके दरवाजे बैठे सवाल पूछा उसके पे बोल दिया?
नहीं नहीं पूछ लो नहीं बोलिए जी।
इनको पता है कि आप इनके सपोर्ट में थे।
हाँ पूरे।
हाँ।
पूछ लो मैं ही बताओगे।
मैं ये कतई नहीं चाहता हूं कि मेरी यहाँ से रवानगी के बाद पंचायत स्तर के दो तीन मामले और खुल जाएं, इसलिए अब मैं ये सवाल पूछने से परहेज करूंगा। हैं? एक चाचा थे यहाँ, बड़ा मुखर होके बात कर रहे थे, कहाँ गए वो? हाँ ये बैठे हैं। नमस्ते, क्या नाम है चाचा? मैं पकड़े रहूंगा इसको, आप हैं?
जुगमंदर है जी। जुगमंदर।
जुग मंदिर जी। तो जुग मंदिर जी, आपकी भी खेती है?
हाँ जी, खेती है जी।
कैसा है गन्ने का भुगतान वगैरह?
गन्ने का भुगतान ठीक है जी।
हम्म।
हाँ।
तो कुछ और सुधार चाहिए उसमें भुगतान में?
सुधार तो जी इतना है कि बिजली का बिल बत्ती हो रहा जी, बिजली आ बहुत रही जी।
हाँ।
बिजली का बिल घना हो रहा जी बस।
बिजली खूब आ रही है इसकी और बिजली का बिल ज्यादा हो रहा है, तो सरकार से क्या मांग है आप?
हाँ। बिल ज़्यादा हो रहा बस। एक एक सुधार गांव में कुछ नहीं है जी, का सब समाज का सुधार कुछ नहीं हुआ जी।
अच्छा, क्यों नहीं हुआ कश्यप समाज का सुधार?
हाँ। प्रधान जाट थे जी, झिम्मर प्रधान थे नहीं, झिम्मर प्रधान हुए, आगे पता नहीं क्या होगा, क्या करेंगे या नहीं करेंगे।
हम्म।
हाँ।
देखो अब तो प्रधानी आ गई है।
हाँ, अब अब की बार आए जी।
हाँ।
इससे पहले आप कहीं भी झिमरू में घूम के देख लो, कोई रोड कोई रास्ता कोई कुछ नहीं बना रखा प्रधानों ने जी।
अच्छा।
हमारे गांव के प्रधानों ने जो पहले प्रधान रह चुके उन्होंने कुछ भी नहीं किया।
हाँ। तो आप लोग तो उनको वोट देते रहे होंगे ना, तो पूछा नहीं कि भाई हमारे यहाँ सड़क क्यों नहीं बनाई?
बनाते ही नहीं जी।
हम्म।
अब की बार ही तो प्रधानी आई जी हमारे पास।
हम्म।
हाँ।
नहीं तो जो पहले प्रधान लड़े हैं चुनाव वो
पांच योजना तो प्रधानी इलेक्शन लड़ लग रही जी।
हाँ।
हाँ।
अब जाके जीत पाए हैं, तो अब सब सड़क वड़क सब ठीक हो जाएगा।
अब जीत पाए जी। क्या पता जी, सरकार पैसा ना दे,
आ रहे आ रहे उस पर आ रहे।
सरकार पैसा ना दे, प्रधान कहाँ से बना देगा जी।
अच्छा चाचा, आपको कौन सी सरकार पसंद है?
भाजपा सरकार पसंद है जी।
भाजपा सरकार। क्यों पसंद है भाजपा?
भाजपा बढ़िया, एक तो चोर नहीं है जी, बहू बेटी कहीं फिरो, कोई राड़ पिसाद नहीं है, कोई गंदी निगाह तो रखा हुआ है उसका सजा मिले जी।
हम्म। हम्म।
हाँ, नु या सरकार पसंद है जी।
हाँ
अच्छा चाचा ये बताइए, जैसे बहुत सारे किसान हैं उधर दिल्ली में धरना दिए बैठे हैं, सब जगह धरना चल रहा है कि कृषि कानून वापस लो, इस पे आप क्या सोचते हैं?
जी, हमारे पास जमीन ही नहीं जी, हम के है कि धरना दे देंगे जी।
हम्म
जमीन दो दो बीस से चार चार बीस से हमारे वो धरना के पे देंगे जी। हाँ उन्हें तो दिखे जी कह यू तो लूट गया अड़ंगा, लूट लिया भाजपा ने लूट लिया, उनके ही नौकर है जी, हमारे नौकर भी नहीं।
हम्म
हाँ नौकर तो जट्टू के ही है जी, और वे ही धरना दे रहे जी।
हम्म हम्म
हाँ
ठीक है। अच्छा एक चीज़ और बताइए, फिर और साथियों से सवाल पूछेंगे। जैसे पहले यहाँ पे पाँच साल सपा का शासन रहा है ना, अखिलेश यादव सरकार थी, उसके पहले मायावती का, मायावती ने क्या किया था?
कुछ करा था जी मायावती ने भी जी। हाँ जी, मायावती ने भी यही कह रहा था, बदमाश नहीं टोया पाया था।
हम्म।
हाँ
आ रहे चाचा, आ रहे। तो फिर मायावती की सरकार फिर उसके बाद से बन क्यों नहीं पाई 2012 के बाद से? क्या लगता है आपको, क्यों कमजोर हो गई बसपा?
बसपा कमजोर ही रहेगी जी बस।
क्या वजह क्या रही आपको कुछ चर्चा होती है?
जो कर भाजपा भाजपा कुछ ना करिए जी, भाजपा भी नहीं हो जाएगी जी,
भाजपा कुछ नहीं करेगी तो भाजपा भी कमजोर हो जाएगी।
नहीं हो जाएगी जी। हाँ ये भाजपा कर रही जी, भाजपा एक महीने में दो बार तो राशन दे रही जी गरीब जनता को जी।
अच्छा मैं हम्म
यो सरकारी तो कर्जे में दबा लग रही जी, गरीब जनता तो खा रही थी। दो दो चार दो चार महीने में दो हजार रुपये पर दे रही थी मजदूर को।
हम्म
जैसा जिसका जमीन है जी उसे दे रही थी, जिसका जमीन नहीं उसे क्या मिलेगा जी? अब नहीं जी।
हम्म।
हाँ
अच्छा चाचा, ये जैसे इतना बीमारी रही कोरोना वगैरह की, तो उसके बारे में क्या सोचते हैं आप?
हाँ जी, हमारे यहाँ तो कोई नहीं बीमारी है जी, परमात्मा की नरम निगाह था, हमारे यहाँ गांव में कोई बीमारी नहीं है जी।
अच्छा, टीका लगवाया आपने? टीका लगवाया?
हाँ टीका, हाँ जी टीका लगवा जी। हाँ जी,
गांव में सरकारी स्कूल है, पढ़ाई कैसी होती है वहाँ पे?
हाँ जी सरकारी स्कूल है, पढ़ाई भी कमज़ोर है जी। हाँ पढ़ाई भी कमज़ोर है जी बच्चों की।
तो प्रधान जी को कहिए थोड़ा सख्ती करवाएं गांव में स्कूल में,
हाँ ये प्रधान हो गए, अपने आप ही शक्ति का होगी।
अपने आप सख्ती होती है।
हाँ जी,
हाँ, क्योंकि देखो चाचा, जो पैसे वाला है उसका तो सब बच्चा बाहर पड़ जाता है, गरीब का बच्चा सरकारी में।
हाँ जी बाहर पड़ जा गरीब, हमारे बच्चे नहीं फिर जा जी, ना ना तो इनकी पढ़ाई है जी, ना कुछ है, ना नौकर लगते जी, ये नहीं तो लगती, ना तो पढ़ाई है ना नौकर है जी।
हम्म हम्म
ये बच्चे नहीं घूम रहे, इनकी कोई बूझ नहीं जी कहीं भी।
हम्म। अच्छा,
हाँ।
क्या नाम है?
अर्जुन।
अर्जुन। अरे वाह, बड़ा अच्छा नाम है। तुमने दोनों हाथ में राखी पहन रखी है, वेरी गुड। पढ़ने जाते हो?
हाँ जी।
कौन सी क्लास में पढ़ते हो?
तीसरी।
अरे वाह, शाबाश। और शैतानी भी करते हो? ये माथे पे चोट कैसी है?
ये तो लग गई थी।
छलांग लगा रहे थे। तो क्या पढ़ाई कर रहे हो अर्जुन, आज क्या पढ़ा बताओ?
आज तो स्कूल बंद हो रहे जी हमारे।
आज स्कूल बंद हो रहे, क्यों बंद हो गए आज?
हमारे ना खुले बड़ी क्लास खुल रही जी।
मारे ना खुले, बड़ी क्लास के खुल रहे। मजा आता है स्कूल में कि खेलने में मजा आता है?
जी खुली नहीं रहे मजा कहाँ था होगा जी।
हाँ?
जब खुल ही नहीं रहे तो मजा। कब से स्कूल नहीं गए तुम?
मैं तो दो महीने वाले जी।
दो महीने हो गए। अच्छा अच्छा, ये बताओ अर्जुन, तुम तो बड़े समझदार बच्चे हो, हैं? तो ये सब जानते हो मुख्यमंत्री कौन होता है? जानते हो मुख्यमंत्री, विधायक, प्रधान? प्रधान कौन है? बताओ बताओ, डरो नहीं, बताओ। प्रधान कौन है तुम्हारे गांव का?
मैं गांव के है जी।
कौन है ये? कौन लगते हैं तुम्हारे?
विपिन।
हैं?
विपिन।
विपिन। विपिन कौन है? विपिन भी आप ही का नाम है? आपके भाई का नाम विपिन है। विपिन प्रधान है। तो तुमने प्रधान जी को वोट दिया था क्या?
हाँ जी दिया था मेरे पापा ने।
तुमने भी दिया था? तुम्हारे पापा ने दिया था। चलो जी, बहुत अच्छी बात है। और विधायक कौन? विधायक जानते हो क्या होता है? एमएलए नहीं जानते। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का नाम सुना है?
जी।
कौन है
प्रधान है जी।
योगी आदित्यनाथ भी प्रधान है।
मुख्यमंत्री।
मुख्यमंत्री। अरे बच्चे को बताने दीजिए ना, मैं थोड़ा समझना चाहता हूँ कैसे।
मुख्यमंत्री।
नरेंद्र मोदी का नाम सुना है?
हाँ जी।
वो कौन है?
मुख्यमंत्री है जी।
वो मुख्यमंत्री है। अच्छा, अखिलेश यादव का नाम सुना है? और जयंत चौधरी का नाम सुना है? अजीत सिंह का नहीं सुना है?
नहीं जी।
चलो बढ़िया, अभी इनकी जीके की क्लास चलनी है तो आप पहले प्रधान जी से ही बात कर लेते हैं। हैं क्या नाम है आपका?
दे दे कुर्सी परवीन है।
परवीन। बैठ
दे दे कुर्सी।
लो भाई, प्रधान जी के साथ बैठ गए।
हाँ हाँ बैठो।
हाँ, तो ये जैसे बता रहे थे कि सड़क वड़क पहले नहीं बनी थी, क्या चक्कर रहता है गांव में?
ये थोड़ा राजनीति का मुद्दा है जी।
हाँ बताइए।
पक्ष और विपक्ष, जिसने वोट दे दी उसका काम करा दिया, जिसने वोट नहीं दी उसका काम नहीं कराया।
हम्म हम्म हम्म
आपको पता भी है इस बात का, गांव में राजनीति मुद्दे चले ज़्यादा।
हम्म
अब पीछे से यहाँ पे अब की बार प्रधान हम हो गए, हम तो खैर पूरे गाँव के विकास करवाएंगे, पर ये थोड़ी इन लोगों की सोच है, जो हमारे चौधरी लोग हैं, इनकी सोच थी जैसे उन्होंने करा कर दिया, हम अपने हिसाब से चला गए।
हम्म हम्म। तो सब ऐसे प्रधानी के चुनाव बिल्कुल फेयर हुए थे, आराम से बिल्कुल निष्पक्ष हुए थे?
हाँ निष्पक्ष आराम से। हम्म।
क्योंकि कल हम उधर बैठे हुए थे बावली तरफ, तो उधर सबने कहा कि जी बड़ा प्रशासन ने हस्तक्षेप किया, दखल दिया, प्रधानी में नहीं दिया।
ना ना हमारे ना हमारे यहाँ इलेक्शन कोई भी हो ठीक ठाक हो जाए लगभग।
ठीक ठाक हो जाता।
हाँ गांव हमारा इस मामले में बढ़िया है।
ऐसा कुछ नहीं कि वोट डालने में कोई दिक्कत होगी, इसको नहीं डालना।
देखो थोड़ी बहुत तो सब जगह चले, थोड़ी बहुत तो सब जगह चले, लेकिन हमारे गांव में वोट ठीक ठाक डल जाए, ऐसी बात नहीं।
अच्छा, तो थोड़ी बहुत कैसे चलती है जरा वो समझाओ गुरु।
दो चार वोट इधर उधर कर दिए, जैसे उधर स्कूल है, मतलब हमारे चौधरी लोग हैं जो उनके मोहल्ले में है, वोटिंग भी उधर ही हो, दो चार वोट की इधर उधर कर दे भाई।
हम्म
जैसे किसी का नाम नहीं है नाम गलत है भी वोट मास्टर लोग हैं वोट डलने देते ऐसे तो उनकी वोट डलवा दे। बस थोड़ा ऐसा हो जाए और कुछ ना है।
तो अब जैसे आप प्रधान हो, अभी विधायकी के चुनाव होंगे तो सब नेता लोग प्रधानों के पास आते हैं सपोर्ट के लिए, तो आपका रुख किस पार्टी की तरफ है?
रुख तो देखो हमारी कास्ट है हम कश्यप लोग हैं पहले से ही बीजेपी के हैं। बीजेपी को ही वोट देते हुए आई पहले से और अब भी बीजेपी को ही देंगे वोट।
तो वो चाचा जैसे कह रहे थे कि पहले बसपा का भी जोर था।
बसपा का जोर था बसपा चली गई अब पहले से ही जब बसपा थी जब भी हम तो बीजेपी के ही थे और आज भी बीजेपी के ही है।
अच्छा, क्या अच्छा लगता है आपको बीजेपी में?
बीजेपी में अब क्या बताऊँ हमारे बड़े चले आ रहे उनके साथ में हम भी उनके पीछे लग लिया अब अच्छा क्या बताऊँ काम ठीक ठाक कर रही वैसे कोई दिक्कत ना है।
हाँ, क्या ठीक काम किया? आप तो बिल्कुल जागरूक हैं।
हाँ देखो जैसे गरीब आदमी के हित में ये लॉकडाउन लगा इसमें थोड़ा बहुत राशन वासन भी डलवा दिया दो दो हज़ार रुपये ये भी दे दिए तो छोटी बात है।
हम्म,
वैसे पूरे हिंदुस्तान की बात ले लो आप भाई एक सड़क योजना होगी आपको पता भी है आप तो आए हो बहुत दूर से आए हो देखे भी होगा आपने।
हम्म, जी जी।
ऐसे ऐसे काम मेरी तो निगाहों में ना है पर बहुत काम करवा रखे।
बहुत काम।
हाँ।
जब हम उधर सड़क वड़क की बात कर रहे थे तो बोले कि जी अभी से दिक्कत, ये बोल रहे थे कोई दिक्कत शुरू हो गई प्रधानी में। क्या दिक्कत आ रही है प्रधानी करने में?
दिक्कत क्या है थोड़ा राजनीतिक मुद्दा हो रहा गाँव में।
हाँ,
हमने अपना सेक्रेटरी बदलवा था सेक्रेटरी है हिमांशु राठी यहाँ पे इसका सूजती का लेकिन वो गांव की राजनीति पर थोड़ा हिस्सा ले गए।
हाँ, हाँ,
कुछ हमारे गांव के भी लोग हैं जो उसकी उसे उसकी टांग खींचना सोच रहे गांव में ही।
हाँ,
मैं उसका ट्रांसफ़र करवाना सोच रहा लेकिन वे यहाँ पे उसे रखना सोच रहे जो मेरे विपक्ष के लोग थे जो दूसरे नंबर पर रहे हैं दूसरे या तीसरे नंबर पर रहे तो उसका ट्रांसफ़र करा दिया। ट्रांसफ़र कराने में दूसरा सेक्रेटरी आ गया पाँच सात दिन वो रहा उसके बाद में फिर वही ले आए। अब हमने तो ये सुना था कि भाई सेक्रेटरी को जब प्रधान चाह जब बदलवा दे लेकिन हमारे पर तो ऐसा हो नहीं रहा कुछ। डीएम के पास में भी गए विधायक के पास में भी गए लेकिन सबने हाथ खड़े कर दिए।
हाँ। क्या बोले डीएम और विधायक?
डीएम साहब ये बोले कि ठीक है चलो ट्रांसफ़र हो जाएगा अपनी लेटर पैड पे भी लिख के देगा ये लेकिन ये बात तीन दफ़े चले गई हम उनके पास में डीएम साहब के कोई ऐसा सुझाव हमारे पास में तो आया नहीं अगर भाई काम जिस काम के लिए हम गए थे वो काम होया वो हमारा। विधायक साहब के पास में भी गए थे विधायक साहब भी कह रहे थे ये है क्या नाम ले सेंदर सेंदर हमारा।
कौन है विधायक आपके? रमाला। हाँ, सतेंद्र रमाला।
हम्म हम्म।
ये तो वही विधायक हैं जो आरएलडी टिकट पे जीते थे, फिर भाजपा में चले गए, तो इकलौते विधायक थे। हाँ वही है। हाँ, तो क्या बोले विधायक जी?
विधायक जी कह रहे थे कहना चलो ठीक है करावेंगे भाई अब तक तो होया नहीं। लेकिन जो हमारा सेक्रेटरी रुका पड़ा है राजनीतिक गांव की राजनीति मुद्दे के हिसाब से रुका पड़ा लेकिन हर गांव में सेक्रेटरी बदला गया सचिव
हम्म,
लेकिन हमारे यहाँ नहीं बदला जा रहा, पता नहीं क्यों।
और जब तक सेक्रेटरी और प्रधान एक सोच के नहीं होंगे तब तक काम नहीं हो पाएगा।
हाँ बिल्कुल,
हाँ?
जब तो नहीं हो रहा जी ये काम सब।
नहीं हो रहा है।
हाँ जी।
प्रधान की सोच एक जगह मिलकर नहीं चलने की, जब तक काम नहीं होगा विकास नहीं होगा, होगा ये पक्की बात है।
वे जी गरीब जनता काम करकर राजी नहीं है।
हाँ? नहीं, मैं पकड़ूं चाचा आपको।
सेक्रेटरी जो है सेक्रेटरी जो है गरीब जनता काम करकर राजी नहीं है।
क्यों ऐसा क्यों है?
ऐसे ये चौधरी नहीं होने देते जाट।
हाँ?
जाट नहीं होने देते इस काम को।
अच्छा।
वे नूरा जी अगर जो इनका काम हो गया तो हमें हाजी कौन कहेगा?
हम्म।
वे नहीं चाहते गरीब जनता का काम हो जा।
अच्छा।
ना वे चाहते नहीं कोई विकास करना, ना वे कुछ सहायता दिवानी चाहते। सब जो है रहा रहा राशन। राशन हमारी गरीब जनता को जिसका पंद्रह किलो आवे उसे बारह किलो दे दे, किसी को आठ किलो दे दे, पूरा राशन भी नहीं देते।
हम्म। हम्म।
क्यों ना वो चौधरी खा जा लेगा। उनके घर कट्टे पहुंचे मोटरसाइकिल पे।
हम्म।
जो कोटेदार जो है वो मोटरसाइकिल पे कट्टे घेर का उन्हें घरू जीव कट्टे उनका चाल गया तो बारह तो डेढ़ी दो दो डेढ़ी आना और क्या होना।
हम्म।
और दुख मिला दुख नहीं मिलता।
प्रधानमंत्री की तरफ से अब ये दस दस किलो राशन दिया गया था ना, ये भाई साहब ने जो हमारे जाकिर है डीलर साहब, इन्होंने जो जिसे देना था उन्हें तो दिया नहीं, जिसे नहीं देना था उन्हें दे दिया।
जी।
जो गरीब आदमी था वे अपना वापसी चले गए, जो हमारे चौधरी लोग हैं उन्हें पकड़ा दिए इकट्ठे।
आप जो है गांव का निरीक्षण करके देख लो, गांव में जो है हमारी कंडीशन क्या है, उन चौधरी लोगों की कंडीशन क्या है रास्तों की।
ये क्या हमारे गाँव के सबसे सुनो,
हमारे यहाँ पे खंभों पे एक लाइट नहीं मिलेगी, उनके वहाँ हर एक खंभे पे लाइट मिलेगी। तो उससे ज़्यादा और शोषण क्या होगा जी।
हाँ चाचा, आप क्या कह रहे थे? क्या बोल रहे थे?
मैं मैं तो अभी कुछ नहीं बोल रहे जी।
नहीं, आप कुछ बता रहे थे ना, इधर इशारा कर रहे थे। हाँ चाचा
ये ये बोल रहे हैं। हाँ।
बताइए, राशन का क्या हाल है?
राशन का तो कुछ भी हाल नहीं, जिसके छः दस यूनिट है उन्हें चार यूनिट का राशन दे रहे, किसानों का भर भर कट्टे जा रहे।
हम्म।
यहाँ गरीब जनता की कोई वैल्यू नहीं है जी, किसानों की वैल्यू है यहाँ जी।
हम्म।
किसानों किसानों के नाम किसानों की सरकार है।
किसानों की वैल्यू है, गरीब की वैल्यू नहीं है।
नहीं जी, कोई वैल्यू नहीं है।
कुछ पट्टा वगैरह हुआ है चाचा आपका? दो बीघा चार बीघा कितना
नहीं जी, हमारे पास कुछ नहीं है।
एक जोड़ साहब उसकी गली
नहीं।
है?
रोक रखी <laughs> बताइए।
जोहड़ की क्या?
हाँ, जो एक हमारा हरिजनों का जोड़ था जी, हाँ तालाब, वो भी बंद कर लिया इन किसानों ने।
जोहड़ मतलब तालाब। अच्छा,
अब इतना हमारा वजूद नहीं है कि जो मुझे खुलवा ले।
क्या नाम है चाचा आपका?
मेरा नाम घनश्याम है जी।
तो चाचा आप जैसे अभी ये गांव की तो ये स्थिति है, तो जैसे एक तो गांव के चुनाव हो गए, उसमें सब अपने अपने हिसाब से पार्टी बंदी कर लेते हैं, फिर एक विधानसभा के चुनाव होते हैं, तो उस चुनाव में आप किसको वोट देते हैं?
हाँ जी। हाँ, हम हम तो दे मायावती को जी।
मायावती।
हाँ, बस देखो, बिरा एक तो बिरादरी की है
क्यों क्यों देते हैं मायावती को? हम्म।
अपनी बिरादरी की है, बिरादरी के तौर से हम उसे अपनी वोट देते हैं।
बिरादरी को वोट देने से क्या फ़ायदा मिलता है?
नहीं, फ़ायदा तो आज आज तक कुछ हुआ ही नहीं हमें,
हाँ जब मायावती की सरकार थी तब?
जब भी नहीं आया।
हम्म
हम तो आज भी आज़ाद हैं और वो दिन भी आज़ाद थे,
हम्म
हमें ज़रूरत ही नहीं है मायावती की, ना किसी किसी की हमें कोई ज़रूरत नहीं। हमें तो अपनी मजदूरी से मतलब है, अपनी मजदूरी करें, अपने बच्चों को पाल रहे।
हम्म। घनश्याम जी, आपको पहली बार बसपा के बारे में कैसे पता चला था? गांव में कुछ प्रचार करने आए थे लोग, क्या हुआ था?
नहीं जी, हम राजनीति में रहते ही नहीं साहब, नहीं।
रहते ही नहीं। हम्म।
हम तो आज थोड़ा समय प्रधान जी के द्वारा काट लिया, खत्म। हम हाँ हाँ अपना खाना वाना खा कर आ, आ गए आज घंटा दो घंटा
प्रधान जी के थोड़े आके बैठ गए। तो मकान आपका पक्का बना हुआ है?
बस जी पक्का के हम तो दूसरों को में पड़े।
हाँ, इनका प्रधानमंत्री ग्राम आवास योजना में नहीं आया क्या? अगर कच्चा था तो?
ये
नहीं जी अभी नहीं आ रहे जी अभी नहीं आ रहे जी मकान यहाँ पर गाँव में जी।
हाँ,
गाँव में योजना नहीं चलेगी अभी, अभी गाँव में योजना नहीं।
गांव में नहीं चले।
दो बच्चे हैं, दोनों बच्चों को मकान दे रखे हैं, हम दूसरे के मकान में पड़े।
हाँ, आपने दोनों बच्चों को दे रखे हैं, तो आप उनके साथ क्यों नहीं रहते चाचा?
हाँ जी, बस मेरा नहीं रंग नहीं मिल, मिलता।
मन नहीं मेल खाता है। मन मेल नहीं।
मैं अपने हिसाब का हूँ, बच्चे अपने हिसाब के हैं।
हाँ, नहीं आपको देख के लग रहा है आपका अपना हिसाब है।
मैं साधारण आदमी जी,
हाँ।
मैं साधारण हूँ, मैं सादे आदमी को पसंद करूँ। नशा मैं नहीं करता, दारू मैं नहीं पीता, सादा खाना सादा रहना।
हम्म, बहुत बढ़िया। आयुष जी, ये कुंजी है सरल जीवन की, सादा खाना सादा रहना।
मिनिमलिज्म, मिनिमलिज्म।
हाँ, मिनिमलिज्म। अच्छा जी, वो ऐच्छिक है, कहीं कहीं एनफोर्स होता है गरीबी की वजह से मिनिमलिज्म, है ना?
अच्छा।
और साहब परिवार का भी ऐसे का हूँ, अब कोई था नहीं, पर मैं अपनी गरीबी में चूर हूँ, मुझे अपनी गरीबी में मज़ा आ रहा।
हम्म।
विधायक में द्वारा मास्टर बलबीर सादर जो दिल्ली में मास्टर बलबीर सिंह विधायक रहा इसी पार्टी इसी पार्टी से।
अरे अरे कैमरा देख के भाई।
मास्टर बलबीर सिंह एक चाचा विधायक रहा, दो कस्टम में है, एक जज रहा
हाँ हाँ,
ऊंची क्वालिटी का, पर मैं किसी से कोई मतलब नहीं रखता।
अच्छा,
मैं अपनी गरीबी में मस्त हूँ।
क्या नाम है आपका?
सुनील प्रजापति।
थोड़ा जोर से बोलो, बुलंद आवाज में।
सुनील प्रजापति।
क्या करते हैं सुनील जी आप?
मजदूरी करा जी।
मजदूरी करते हैं। क्या रेट चल रहा है मजदूरी का आजकल?
यही चार सौ रुपये जी।
चार सौ रुपये। तो क्या मकान वाली मजदूरी, कौन सी मजदूरी की? खेत में कहाँ
मकान की मजदूरी करा जी।
मकान बना लेते हैं आप? मिस्त्री हैं कि मजदूरी है?
नहीं जी, मजदूरी है जी।
तो सीख भी रहे हैं मिस्त्रीगिरी की नहीं?
नहीं जी।
अरे सीख लो तो थोड़ा सा रेट बढ़ जाएगा। नहीं, कितना पढ़ाई की आपने?
आठवीं जी।
और फिर आगे क्यों नहीं पढ़े? काम की जरूरत थी घर में, क्या वजह थी?
कमजोरी थी जी घर में।
घर में आर्थिक कमजोरी थी।
हाँ जी।
तो सरकार कैसा काम कर रही है ये बताओ, क्या अच्छा काम किया बताओ।
अच्छा काम कर रही थी।
राशन राशन टाइम पे दे रही जी।
राशन टाइम पे दे रही।
हाँ जी।
और क्या चाहिए सरकार से?
बस जी यही चाहे सरकार से तो।
राशन टाइम पे मिले।
हाँ जी।
बिजली बिजली ठीक है।
फिट है जी।
गन्ना भी लगा रखा है कुछ?
हाँ जी। नहीं जी।
बिल्कुल बिल्कुल खेती नहीं है।
नहीं जी।
बिल्कुल खेती नहीं। मकान आवास शौचालय बने हैं कुछ?
हाँ जी शौचालय है।
शौचालय बना है। सरकार ने बनवाया है?
सरकार ने बनवाया जी।
तो उसमें पूरा पैसा मिला था?
हाँ जी।
और सिलेंडर वगैरह?
है जी।
है पक्की बात?
हाँ जी।
ठीक। हाँ? इधर इधर इस पे इस पे माइक पे बोलो माइक पे बोलो। हाँ।
पूरा पैसा कभी नहीं मिला जी।
एक एक करके एक एक करके। अरे एक एक करके हाँ।
पूरा पैसा मिला नहीं मेरी तो जी आधे पैसे में भी नहीं बनी जी लैट्रिन। फिर जी यहाँ फ़ोन करा जी एसडीएम के पास में जब मैं लैट्रिन बनी जी।
अच्छा तब तीन लगी।
हाँ जी।
सर जी प्रधान के साथ मेरी इस वजह से बहस भी हो गई थी मेरा कोई लैटरिन नहीं है जी। वो मेरा नाम विजेंद्र है जी पिताजी का नाम जगबीरा जी।
क्या नाम है आपका? हाँ।
तो जो हरपाल प्रधान था उसके साथ मेरी बहस हो गई थी।
हरपाल प्रधान जी से हाँ।
हाँ जी मेरे घर में कोई लैटरिन नहीं आ आज तक भी।
हाँ।
मेरे पास लड़की भी है लड़की भी है।
क्या बोले प्रधान जी?
प्रधान जी छः हज़ार रुपये देता जी हमने बनवाई नहीं।
जबकि मिलने तो बारह हज़ार चाहिए थे।
बारह हज़ार मिलने थे जी उसका भाई सुनो उसका एक बॉडी गार्ड था जी वो मतलब जैसा पैसा आया शाम के टाइम ही वो शाम के टाइम में गया था बारह हज़ार रुपये प्रधान जी ने मंगाए। क्या हो जी बारह हज़ार रुपये मतलब ऐसा क्या है?
पर पैसा तो खाते में आता है।
नहीं जी वो मतलब खाते में कटवाया के तो उन्होंने कहता कि लगा प्रधान जी हम वो देंगे सीमेंट देंगे रोडी देंगे ईंट वगैरह हम देंगे। तीन सौ ईंट में क्या मतलब लाइटिंग बन लीजिए।
अच्छा तो मतलब पैसा ले लिया कि ये सामान देंगे फिर सामान उतना दिया नहीं तो वो मार देना।
नहीं जी।
अच्छा तो ये
एक यहाँ पे बहुत ठाडी समस्या है जी यहाँ जो चुराया जी जो तिराया जी देखो यहाँ पे मतलब किसी की भी गाड़ी डल सकती है यहाँ पे कोई सुविधा नहीं है जी कम से कम पंद्रह साल हो ली जिस रास्ते को पंद्रह कम से कम जी।
हाँ वो जो गड्ढा हो रखा है।
हाँ जी इस साइड में देखो जी इस साइड में भी गड्ढा है यहाँ पे हो।
हाँ चल इस पे माइक पे बोलना माइक पे माइक पे बोलो।
इस साइड में जी देखो आप भी अगर हमारी भी गाड़ी आ सके या किसी और की भी गाड़ी आ सके जी देखो इधर भी गड्ढा है इधर भी गड्ढा है जी।
हम्म
यहाँ पे मतलब एक बच्चा भी डूब गया था जी अगर हम यहाँ पे ना खेलते तो वो बच्चा मतलब यहाँ पे डूब जाता जी इतना गहरा यहाँ पे था जी बरसात में जी।
बरसात में। हम्म ये पक्की नहीं बनी है।
नहीं जी कोई मतलब ही नहीं है कोई सुविधा नहीं है गाँव के लिए जी कुछ भी कोई नलका नहीं है यहाँ से। देखो उस कोने पे से लेकर वहां तक का कोई नलका ऐसा नहीं है कि जो पानी भी पी सके जी। इतनी ठाडी समस्या है जी इस गांव की।
हम्म हम्म
सर बात क्या है? वोट तो दे हम हम लोग कश्यप समाज।
जाट है यहाँ, मैं अजीत को वोट देते हैं। वोट हम हमारे देने के बावजूद भी वोट उन उनके तरफ लग जा, क्योंकि यहाँ सचिव है आरएसएस के, उनकी जानकारी है जो हमारे ज़िले के अध्यक्ष हैं, तो इसीलिए।
हाँ, इधर थोड़ा छाया में आ जाए।
हाँ जी, एक समस्या सबसे बड़ी है जी, मतलब एक बेचारा जिसका छत भी नहीं है जी, छत क्या चीज हो, वो पन्नी डाल कर रह रहा है वहां पे जी।
हाँ सर।
हम्म।
ये ये मतलब उनका खेत है यहाँ पे,
इस पे इस पे बोलो, इस पे इस पे बोलो। हाँ
यहाँ पे तो जिनका खेत है जी, वहां पे मतलब उसके बेचारे का कोई छत भी नहीं है जी कि ऐसा है, मतलब बालक भी ओड़क सा है जी उसका कि बारिश से मतलब बच सके।
हाँ हाँ जी, चलते रहो चलते रहो चलते। हाँ हाँ हाँ। तो ये एक समस्या है, है कि यहाँ पे समस्या बहुत है,
समस्या बहुत है जी इस गांव की, समस्या बहुत है, पर करता तो नहीं कोई समस्या का जी।
करता कोई नहीं। अच्छा एक बात बताओ कि कितनी पढ़ाई की है तुमने?
हाँ जी, मैंने पांचवी तक का पढ़ा जी। हाँ जी, मैं ड्राइवर हूँ जी।
पाँचवीं और काम क्या करते हो? ड्राइवरी करते।
हाँ जी।
तो ये बताओ कि ये जब सरकार में सब इतने लोग ऊपर बैठे होते हैं, अलग अलग पार्टियों की सरकारें आती हैं, तो सुनवाई ठीक से क्यों नहीं हो पाती?
जी। हाँ जी।
क्या वजह लगती है?
सुनवाई देखो जी, सुनवाई इस वजह से नहीं हो पाती जी, जो मतलब हमारी याद का जो प्रधान हुआ था हरपाल प्रधान जी, तो उसकी गैल मतलब वो आ गया कि भाई लैटरिन आ रही, तो वो बोला जी कह लगा बारह हजार रुपये जैसा उसने दिए, तो खाते में आगे बारह हजार रुपये आते थे जी, तो उसमें ऐसा था जी छह हजार रुपये पूरे बारह के बारह लेके छह हजार रुपये का सामान देवे था जी वो।
हम्म आइए। हम्म हम्म। हाँ ये तो बताया आपने।
ठीक है जी।
नहीं मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये तो प्रधानी की बात हो गई है ना, और इसके अलावा भी भाई बीमार है क्या?
हाँ जी। जी।
हैं क्या नाम है? नमस्ते। अरे लो लो चले गए। अरे साहब ये तो बड़ा गड़बड़ हो गया, आराम में खलल।
मेहमान है जी यहाँ।
अरे मेहमान है, अरे लेटो भाई आके मेहमान जी तो। हाँ आप क्या खेत पे जा रहे हैं क्या?
हाँ जी मैं तो खेत में जा रहा।
क्या नाम है आपका?
सुंदर।
सुंदर जी।
हाँ।
क्या करते, क्या खेती है?
बाब पालक बोन जाओ भैया।
पालक। क्या रेट मिल रहा है आजकल पालक का?
हाँ। चालीस रुपए किलो। हाँ जी भाई नहीं।
चालीस रुपए किलो। हैं
बोया तो बोले है नहीं मैं पालक बो दिया ये बोवेगा।
बोन जाओ फ़िलहाल।
अभी बोने जा रहे हैं पालक।
अब बोने जाने जा रहा जाओ। हम्म।
तो ये बताइए सरकार कैसा काम कर रही है? नेता कौन, कोई नेता पसंद है?
हम तो कोई सही पसंद जी यहाँ कुछ कर नहीं रखा।
कोई कुछ नहीं कर रखा है।
हाँ।
तो फिर वोट कैसे डालने जाते हो?
नाला नाला ये टूट रहा ये टूट रहा यंत्र लगा के बोला टूट रहा नाला सारा।
इस पे इस पे बोलो, माइक पे बोलो, माइक। नाला टूट रहा है यहाँ का। तो ये बताओ वोट डालते हो?
सारे खड़ सारे खड़े पड़े हमारे खेत में से दे टूट जाना है हमारे खेत में आसी का।
देह टूट जाए खेत तक जाने में।
हाँ।
वोट डालने जाते
नहीं पानी ये बारिश के पानी आए।
सर जी इतनी भी समस्या है जी, शमशान घाट के लिए भी यहाँ कोई रास्ता नहीं है जी।
शमशान घाट
अरे रुक जा, आपस सुन जाए ना, उतनी शमशान घाट के लिए भी कोई रास्ता नहीं। अगर कोई बंदा मर गया तो वहां पे मतलब नू उठा कर ले जाना पड़ेगा, चार आदमी से कंधा नहीं दे सकते।
क्यों, रास्ता क्यों नहीं है?
रास्ता नू नहीं है जी, मतलब वहां पे शमशान घाट ओली जगह बना दिया, जाट लोग हैं लट मारेंगे जी किसके उसमें कर लेकर जाएंगे जी।
हम्म।
हाँ, आप, मैं ये जानना चाह रहा था आपसे, हरपाल नाम बताया आपने, सुंदर नाम बताया, सॉरी, कि जैसे आप वोट डालने तो जाते हैं विधायकी का, सांसदी का, एमएलए एमपी का इलेक्शन होता है, तो कैसे तय करते हैं किसको वोट देना है?
सुंदर। हाँ। जा जा।
जब गांव के लोग बुजुर्ग तय करते हैं कि आप तय करते हो, टीवी मोबाइल, कैसे?
भाई फूल वाले के पीछे भाग गए।
फूल वाले के पीछे भागे, क्या वजह है फूल वाले के पीछे भागने की?
हाँ। कुछ।
वो बढ़िया काम करे जी।
हाँ, तो पकड़े रही।
इसलिए कश्यप, अच्छा जी, कश्यप समाज ने इसलिए वोट भाजपा को दी थी जी, अगर ये हमारा <clears throat> इसका सब बिरादरी का कुछ काम करेगा तो इसका करया कुछ है नहीं।
हम्म।
आरक्षण का मुद्दा हमारा और हर काम के मुद्दे हमारे, हमारा कुछ नहीं करा, हमारा पूरा कश्यप समाज गरीब तबके का मानस है।
क्या आरक्षण का मुद्दा है जरा बताइए,
ये ये साधारण आदमी है जी, और ये मतलब है कि इन्होंने सब कश्यप समाज ने भाजपा की वोट दी, इसका करया कुछ नहीं।
क्या मांग है कश्यप समाज की?
आज भी हम खिलाफ होते जा रहे हैं जी इससे, हाँ खिलाफ होते जा रहे हैं जी हम।
खिलाफ होते जा रहे हैं। ये चाचा तो बोल रहे थे कि हम भाजपा के साथ हैं, आप कह रहे हो खिलाफ।
हाँ
आगे आइए, इधर आगे आगे बढ़िए, आगे।
हम भाजपा की वोट हमारे देने के नहीं जी आगे, क्यों हमारा कुछ करे नहीं कश्यप समाज, हमारा गरीब तबके का मानस है, हैं जो हमारा काम करेगा उसे देंगे।
भाजपा नहीं देंगे, किसको देंगे फिर वोट? हम्म।
ये तो सादा समाज है जी हमारा, कश्यप समाज
जो आरक्षण देगा जी
जो क्या
गरीब आदमी,
जो आरक्षण देगा उसे वोट देंगे जी।
जो आरक्षण देगा उसे वोट देंगे।
हाँ जी बिल्कुल जी।
अभी कश्यप समाज ओबीसी में आता है।
हमारा कोई काम नहीं किया इस सरकार ने, हमारा कोई काम नहीं किया जी।
हाँ जी।
हाँ,
ये साधारण
जब वोट लेना आवे जी जब तो जो है सब आ जाने था, बाकी फिर वोट लेकर कोई पूछता है नहीं हमें।
वोट लेके आए फिर कोई पूछता है।
हाँ जी, ना कोई हमारा आरक्षण और
हम तो अपना कश्यप समाज का ही कैंडिडेट लाएंगे और उसकी वोट देंगे, चाहे हमें निर्दलीय फार्म भरना पड़ो।
ये सरकार बता रही बढ़िया जी, बताओ बच्चे पढ़े लिखाए के मोटे हैं, जब दो साल तक ये जो है घर बैठे ना पढ़ाई लिखाई, ये दो धड़ी आज में पूर्ति हो जाएगी हमारी।
अरे भूखे मार दिए, अरे भूखे मार दिए, दो धड़ी आज तो हो गया रहा।
बताओ ये बताओ जी,
बता, जक्कत है बेरोजगार बना दिए सब, पढ़े लिखे घरों बैठा दिए, गड़ू में को अंडे धक्के खाते।
अरे वो तो कोई बात नहीं, दो धड़ी दाने मिले
हाँ
हमारा पूरा कश्यप समाज भाजपा की वोट दी जी,
मान ले।
हाँ हाँ, अच्छा,
भाजपा के पीछे था, इन्हें हमारा कुछ नहीं किया। हाँ
कोई सुनाई नहीं हो रही भाजपा
नहीं जी,
हमारा कुछ नहीं कहना, हमारी कोई
सरकार कोई
हाँ,
सुनाई नहीं,
सुनाई नहीं हो रही भाजपा सरकार को।
सुनवाई नहीं हो रही, तो
हम कहीं भी जाओ कोई सुनाई नहीं
हाँ
फिर किसको देंगे वोट?
हमारी।
भला भी हाँ
वोट तो जी कोई आरक्षण देगा वोट उसे देंगे।
वोट उसे देंगे जी
जो आरक्षण देगा उसको वोट।
हाँ जी बस बस जो कोई हमारी सुनागा जी।
वोट उसे देंगे जो हमारा आरक्षण करेगा।
अच्छा,
घरों बैठे
जो हमारे समाज की सुनाई करेगा।
एक सेकंड चाचा, चाचा आपकी बात आ गई, अब इनकी भी सुनो।
जो पढ़े लिखे लड़के हैं घरों बैठे, कोई भर्ती नहीं खोली उन्होंने, ऐसे में कोई रोजगार ठप कर दिया हमारी।
हाँ हाँ,
हाँ मजदूरी थी वे नहीं लगती मजदूरी।
अच्छा,
मतलब।
चलिए इधर आगे भी सुन लेते हैं और फिर क्लोज करेंगे। हाँ भाई, आपका क्या नाम है? हाँ, आप ताश खेलो ना, कोई जुआ थोड़ी खेल रहे हो, आप क्यों डर रहे हो? खेलो आप आराम से, बिल्कुल नहीं डरना है, किसी से नहीं डरना है। क्या नाम है आपका? नहीं वो बोले ना कि ताश खेलें तो क्या नाम है आपका?
सोम सोमपाल है जी मेरा नाम।
सोमपाली। क्या करते हैं आप?
वही मजदूरी वजदूरी जी।
मजदूरी करते। तो आपके हिसाब से कौन सी पार्टी का राज ठीक था?
हम्म। फिलहाल तो जो है जी भाजपा का राज तो ठीक है जी, वैसे गुंडागर्दी तो है नहीं।
हाँ, अच्छा,
हाँ, पर जो है हम कश्यप समाज के आदमी है जी, हम लगे हुए इसी के साथ है, पहले भी इसी के साथ है अब भी इसी के साथ है, पर अब नहीं रहे क्योंकि हमारा तो शोषण ही आ रहा गरीब आदमी में, क्यों हम आरक्षण नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, हमारे बच्चे भूखे फिरे, स्कूल में भी नहीं जा रही, दो साल तो, तो बिल्कुल ठप हो गया बिल्कुल मामला।
हाँ। हाँ, क्यों? हम्म
माड़े मोटे अक्सर जाने थे वे भी भूल लिए, हमारे थोड़ा इतना पैसा नहीं आ ना बढ़िया स्कूल में एडमिशन करवावे पढ़ावे ही, ऐसा हमारा वो नहीं है जुगाड़।
हम्म ये एक महत्वपूर्ण मांग है।
हाँ हाँ।
हम गरीब दब गए आज।
वोट बिल्कुल नहीं दे बीजेपी को भी काम।
फिर किसको देंगे?
कश्यप समाज को नहीं, जो हमें अच्छा लगेगा उसे देंगे। कोई सी
पार्टी अभी तय नहीं है।
नहीं जी पार्टी कोई तय नहीं।
नहीं, पार्टी तय नहीं है।
हम्म।
हाँ पार्टी तय नहीं है, पर बीजेपी को वोट नहीं दे,
पार्टी कोई तय नहीं जो
अच्छा।
किसी कीमत पे नहीं दे।
हाँ अगर आरक्षण दे दिया उन्होंने तो
हाँ
फिर फिर नहीं, फिर देंगे, फिर देंगे
आरक्षण दे दिया फिर देंगे, फिर देंगे, फिर देंगे।
फिर देंगे। हैं? चलिए तो फिर हाँ चाचा आपकी बात आ गई। हाँ क्या कह रहे हैं आप? आप क्या कह रहे हैं? इधर ए चाचा आपकी बात आ गई आप।
हाँ आ गई मेरी बात मैं तो भका गया तो।
बाबा जी हम मजदूर है, हमें मजदूरी भी तो चाह, ठैली फिरे लग रहे, कुछ भी खर्चा नहीं रहा घर में।
तो आप में से चाचा बस
बालक पढ़ ले थे, बालक पढ़ ले थे, मैं भी बंद रहे, बालक भी पढ़ाई खत्म हो ली, धक्के खाते फिरे लग रहे।
धक्के खाते फिर गाड़ू में
ठीक है।
मास्टर को चाह फीस पूरी साल की, बालक पढ़ नहीं रहे, कहाँ था देवा, कमाई कुछ है नहीं।
कहाँ था दे?
चलिए अब हाँ
जी कांग्रेस के राज में बढ़िया पढ़ाई थी बच्चों की, अब स्कूल में जाकर देख लो एक भी बच्चा नहीं मिलेगा।
कांग्रेस के राज में क्या बढ़िया पढ़ाई थी?
बढ़िया स्कूल में पढ़ाई चली थी बच्चों की, खूब प्रधान भी कहते और और भी आदमी चले जाते। अब एक याद मास्टर भी नहीं मिला था मैं, वो भी ताश खेलते ही मिलेंगे मास्टर लोग भी। हाँ।
तो भाई ऐसा है कि इस पूरी बातचीत का क्या निष्कर्ष है, या जो बागपत का हमारा दौरा पूरा हो रहा है, फिर शामली और सहारनपुर जाना है। एक चीज़ तो ये समझ में आई गांव में घूम के, जैसे हम लोग हस्तिनापुर भी गए थे, मेरठ भी, कि जो गरीब किसान हैं या मज़दूर हैं उनके बच्चे तो ज़्यादातर प्राइमरी में पढ़ते हैं। और जो हम लोग एक अंग्रेज़ी का टर्म बोलते हैं वहाँ दिल्ली में बैठ के डिजिटल डिवाइड, कि साहब उनके पास तो गरीब के पास मोबाइल नहीं है, है तो वैसा इंटरनेट नहीं है, है भी तो घर में एक मोबाइल है, तो उनके बच्चों की पढ़ाई पर बड़ा नुकसान पहुंचा है। अब ये सरकार के सामने एक बड़ा संकट है कि पेंड एक तरफ महामारी है तो आपको बंदी भी रखनी है, और दूसरी तरफ ये संकट भी है कि स्कूलों में पढ़ाई। दूसरा, हमें सब जगह लोग सरकारी सरकारी सब जगहों पे जो शिक्षक हैं उनसे नाराज़ दिखे, शिक्षकों की अपनी समस्याएं हैं वो भी हम उठाते रहते हैं। तीसरी चीज़ हमें समझ में आई कि गांव में जो अलग-अलग डोमिनेंट कास्ट ग्रुप होते हैं और उनके हिसाब से जो गांव की पॉलिटिक्स होती है वो अभी थोड़ी मुखर आपको इसलिए भी दिखेगी क्योंकि हाल में ही पंचायत चुनाव हुए हैं, और जहाँ जहाँ पे जिसको हम कहते हैं एल्गोरिदम चेंज हुआ है कि जो परंपरागत सीट ऑफ पावर था वो शिफ्ट हुआ है, वहाँ पे आपको वो वोकलनेस वोकल भी दिखेंगे और असर्टिव भी दिखेंगे। ये एक चीज़ है। दूसरा, जैसे बागपत या यहाँ के आसपास की ज़मीन की बात करते हैं तो आपको लोक दल के लोग सबसे ज़्यादा मुखर दिखेंगे, लेकिन लोकदल के बरक्स भी आवाज़ें हैं जो आपको इस वीडियो के पूर्वार्ध में दिखी। और जब हम कश्यप समाज के लोगों से बात करते हैं, जैसे हमने गाज़ियाबाद में बात की, अब यहाँ बात की, तो आरक्षण उनके लिए मतलब मुझे सबसे डिसाइसिव मुद्दा नज़र आता है कि सरकार से खुशी है नाखुशी है, उनकी ओपिनियन स्प्लिट है, थोड़ी सी बीजेपी की तरफ ज़्यादा ट्रेडिशनली टिल्ट थी, लेकिन अभी एक मोमेंटम सा बिल्ड होता दिख रहा है ग्राउंड पे, जिसमें ये एक बड़ा मुद्दा है कि जो कश्यप समाज है, जिसमें एक बहुत, और कश्यप समाज में और भी तमाम जातियां आती हैं, हैं है ना? सत्रह जातियाँ आती हैं। तो ये एक बड़ा मुद्दा है। आप पूर्वांचल में भी जो केवट मल्लाह निषाद समाज है वो इसी कैटेगरी में सब आरक्षण मांग रहा है। तो ये मोमेंटम पकड़ रहा है। मुकेश सहनी यहाँ आके राजनीति कर रहे हैं। डॉक्टर संजय निषाद की गृह मंत्री अमित शाह से इतनी बार मीटिंग हुई है। तो अब ये सब भी देखा जा रहा है कि योगी आदित्यनाथ कैबिनेट में जब एक्सपेंशन होगा तो उसमें किस तरह से रिप्रेजेंटेशन होगा। पर ये उत्तर प्रदेश की पॉलिटिक्स में एक, एक दिलचस्प बदलाव है। एक नया सोशल ग्रुप उभर रहा है जो अपने आप को असर्ट कर रहा है। जो यहाँ पे वेस्टर्न यूपी में कश्यप समाज है, फिर आप मिड यूपी में जाते हैं या आगे जाते हैं तो बिंद समाज, केवट समाज, मल्लाह समाज, निषाद समाज है, जो पूरा नदी के किनारे की पट्टियाँ हैं जहाँ पे वो इधर उधर बिखरे हुए हैं। इसमें कई बार क्या होता है कि जो कन्वेंशनल पॉलिटिकल साइंस की रीडिंग होती है उसमें चूंकि इनके एक जगह बड़े ब्लॉक नहीं होते हैं, है ना, या उतना पार्टिसिपेशन नहीं था सिस्टम में सरकारी नौकरियों के सबके स्तर पे, तो आपको वो नहीं दिखे। लेकिन पाँच साल दस साल बाद अब जैसे जैसे सामाजिक चेतना बढ़ रही है, सब जो जाति समूह हैं वो अपनी मांगों को असर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको गौर होगा, गाजियाबाद में जब हमने एक नेताजी से बात की थी तो उन्होंने हमें समझाया था कि क्यों, मैंने उनसे पूछा था कि आरक्षण मिलने से क्या होगा, तो एक तो बड़ा स्वाभाविक जवाब था नौकरी का। उन्होंने कहा कि जब आरक्षण मिल जाएगा तो हमारे प्रधान वगैरह ज़्यादा जीतेंगे, तो हमारी सुनवाई ज़्यादा होगी। उन्होंने एक हाइपोथीसिस की बात की थी, वो हाइपोथीसिस इब्राहिमपुर माजरा में एक रियलिटी में तब्दील होती नज़र आ रही है। तो हमारी ये जो Lallantop की यात्रा है, इसका मकसद सिर्फ ये इतना जानना भर नहीं है कि यूपी में चुनाव होंगे तो कौन जीत जाएगा, है ना। उसके लिए बहुत सारी पोल एजेंसियां भी घूमती हैं, उनका भी कोई ड्यू क्रेडिट है, उनका कोई ऐसा नहीं कि काम हल्का हो, सब काम महत्वपूर्ण होते हैं। पर हम लोग थोड़ा सा ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि जो अलग अलग समाज हैं, अलग अलग वर्ग हैं, उनकी चिंताएं क्या हैं, उनकी ज़रूरतें क्या हैं, सरकार से वो किस चीज़ की उम्मीद करते हैं, अपनी नाउम्मीदी में वो कौन से तर्क खोजते हैं। क्योंकि जब हम एक वोट, एक व्यक्ति, एक सत्ता, इन सब की बात करते हैं, अच्छे अच्छे चमकीले उदाहरण देते हैं, तब हम इन्हीं सब लोगों की बात कर रहे होते हैं। जो गांधी जी का जंतर है ना कि समाज के सबसे कमज़ोर व्यक्ति का चेहरा याद करो, तो ये वो कोशिश है कि हम हर वर्ग के बीच जाएं और उनकी तकलीफ़ों को, उनकी उम्मीदों को सुनें। ठीक है, एक जो कमी है अभी तक की Lallantop की चुनाव यात्रा में, वो भी बोल देता हूँ, महिलाओं से बात नहीं हो पा रही है। जो गांव समाज से जुड़े हैं उनको पता होगा कि ये कितना मुश्किल काम है कि किसी गांव में जाके महिलाओं से बात करना। मर्जात की, चौहद्दी की, चौखट की अपनी एक परिभाषा है। शहरी इलाकों में भी हम ज़्यादा गए नहीं हैं, मेरठ में गए लेकिन वहाँ का शेड्यूल कुछ ऐसा रहा। तो हम ये कोशिश करेंगे सहारनपुर और दूसरे शहरी इलाकों में कि लड़कियों और महिलाओं से भी बात करें। दूसरा, अभी कॉलेज यूनिवर्सिटी उतना निरंतरता के साथ नहीं खुल रहे हैं तो वो भी एक दिक्कत है, लेकिन आपकी ये शिकायत भी हम तक पहुँच रही है और उसको भी हम सुनने की और उस पर अमल करने की पूरी कोशिश करेंगे। इस पूरी बातचीत के बारे में जिसके कई स्तर हैं, पंचायत का स्तर है, विधानसभा का स्तर है, एस्पिरेशन का स्तर है, आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि आपकी समझ से भी हम लाभान्वित होते रहें। अगर आप हमारी इस यात्रा से जुड़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके गांव के कुछ मुद्दे हैं जो दरअसल दरअसल सिर्फ गांव के नहीं देश के मुद्दे हैं, उन पर बात होनी चाहिए, तो आप हमें मेल लिखिए। हमारा पता है L T dot चुनाव एट जी मेल डॉट कॉम।
बाकी इस यात्रा के बारे में, इन मुलाकातों के बारे में, कैमरे के बाद ये लोग कुछ बोलते हैं उसके बारे में इनकी राय और हमारी राय क्या है, ये मैं आपको रोज़ रात बताता हूँ Lallantop UP नाम के नए यूट्यूब चैनल पर। तो अगर आपको यूपी की सब खबरें चाहिए, बिल्कुल बेलौस खबरें बिना किसी काट छाँट के, तो आपको Lallantop UP भी, जो Lallantop का नया उपक्रम है, उसको सब्सक्राइब करना चाहिए। बेल आइकन इसलिए प्रेस करना चाहिए कि मेरे प्रोड्यूसर साहब कहते हैं कि ये ज़रूर बोला करो। <laughs> ऑन अ लाइटर नोट, पर सीरियसली अगर आप बेल आइकन प्रेस करेंगे तो अगर हम कभी लाइव जाएंगे और आपको कोई सवाल पूछना है तो आप सवाल पूछ सकते हैं, क्योंकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ, जेरी जी के हाथों को आराम देता हूँ। Bye bye.